हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू माई चैनल दोस्तों रियल्मी 9 प्रो 5G डिवाइस में रियल्मी के तरफ से सेप्टेमर का मंद का यहाँ पे एक नियो सौफ़वेर अपडेट आया है इंडिया के अंदर एंड मैंनों सोचा कि आप लोग के साथ सेर करना तो बनता है तो दोस्तों आज की सुडियो में मैं आप लोग को इसी नियो अपडेट के बारे में कम्प्लीट रिव्यू देने वाला हूँ और इस अफडेट के बाद आपके डिवाइस में क्या कुछ नई फीचर्स यहां पर देखने को मिला है लिए विडियो में थे इसी नियो अपडेट के बारे में आगे वीडियो में डीटेल में बताने वाला हूँ तो जानने के लिए वीडियो मैं तक बने रहे हैं क्योंकि इस update के बाद उनके device में काफी कुछ नहीं improvement से यहाँ पे किये गए है दोस्तों यहाँ पे जैसे यह आप लोग अपने device में इस new update को install करोगे तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपके device के security में August के मंद का new security patch यहाँ पे देखने को मिल जाएगा हालाकि अभी September का मंद चल रहा है और हमें यहाँ पे अगस्त के मंद का security patch देखने को मिल रहा है अगर हमें latest यहाँ पे security patch देखने को मिल जाता September का मंद का तो यहाँ पे काफे ज़्यादा बहतर होता Realme 9 Pro 5D device के users के लिए लेकिन आपको इस new update के बाद अगस्त के मंद का new security patch देखने को मिलेगा इसके अलावा दोस्तों system में improve system performance तो यहाँ पर आपके device के performance को और भी ज़्यादे improve किया गया है तो daily task में, multitasking में, games में और app open close में काफे ज़्यादा smooth experience यहाँ पे देखने को मिलेगा इसके अलावा fix some non-issue and improve system stability तो आपके device में इन दिनों जो भी बस देखने को मिल रहे था ना तो उसे यहाँ पे fixed किया गया है and आपके device के system stability को improve यहाँ पे किया गया है and finally दोस्तों इस new update के बाद network में geo 5G network function आपके device realme 9 pro 5G में देखने को मिल जाएगा I mean आपके device realme 9 pro 5G में geo 5G support करने वाला है इस new update के बाद तो यह मुझे काफ़ी जादा good news लगा अब दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते और बात कर लेते हैं कि इस new update को आप लोग अपने device में कैसे install करोगे तो simply दोस्तों आपको अपने device के settings वालवसने चले जाना है फिर software update में चले जाना है and last में आपको वहाँ पे version checkout कर लेना है वहाँ पर आपको 8.44 का new version देखने को मिलेगा and simply आपको इस new update को अपने device में install कर लेना है और अगर आपके device में यह new update सो नहीं हो रहा है तो आप थोड़ा सा वेट कीजिएगा देखिए दोस्तों यह जो new update है अभी कुछ ही limited users को देखने को मिला है all over India में यह आपको 7 days से लेकर के 10 days के अंदर अंदर all over India में देखने को मिल जाएगा तो आपको यहाँ पे इस new update के लिए थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है हुआ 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 है